हेलो व्यूअर्स, मैं हूं kaushal sharma. आपका स्वागत है kaushal sharma के इस यूट्यूब चैनल पर। व्यूअर्स, आज की वीडियो में हम आपको एक्सेल में यूज होने वाले कुछ फाइनेंशियल फंक्शन के बारे में बताएंगे, जिनका उपयोग आप बैंक में कर सकते हैं या आप उन सभी जगह पर इन फंक्शन का उपयोग कर सकते हैं जहां पर फाइनेंस से संबंधित काम किया जाता है, जैसे लोन देने वाली company, auto vehicle finance company, electronics good finance company और भी कई अन्य ऐसी फाइनेंस कंपनियां हैं जो कि पर्सनल लोन इत्यादि देती हैं। तो इन सभी फाइनेंस में हमें इन फंक्शन का उपयोग करना होता है। तो सबसे पहले हम जानते हैं एक महत्वपूर्ण फंक्शन के बारे में, तो वो है pmt function. मान लीजिए अगर कोई व्यक्ति वाहन खरीद रहा है या अन्य किसी प्रकार का कोई लोन लेने का विचार कर रहा है, तो हम यह कैसे पता कर सकते हैं कि हमारा मासिक लोन ईएमआई क्या होगा। तो आप इसे आसानी से कंप्यूटर में इस pmt function के द्वारा आसानी से जान सकते हैं। तो यहां पर हम एक उदाहरण के द्वारा एक्सेल की शीट पर इसे समझने की कोशिश करते हैं।
तो व्यूअर्स, ये हमने एक्सेल की एक शीट को ओपन कर रखा है। यहाँ पर सबसे पहले हम pmt function के बारे में जानेंगे। तो pmt function से क्या होता है, तो जैसे अभी हमने आपको बताया था कि pmt function के द्वारा लिए गए लोन के अमाउंट में से हम पर मंथ की लोन की इंस्टॉलमेंट निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ हमने लोन अमाउंट 1 लाख रुपए का ले रखा है, 10% के इंटरेस्ट रेट पर इस लोन को लिया है और लोन का जो पीरियड है वो 5 साल के लिए है। तो यहाँ पर हम इस अमाउंट की मासिक किस्त निकालना चाहते हैं, यानी ईएमआई निकालना चाहते हैं कि हमें पर मंथ कितनी इंस्टॉलमेंट इसमें जमा करनी है। तो यहाँ पर हम pmt function को लगा के देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ हम इक्वल टू का साइन लगाएंगे। तो कोई भी फंक्शन जब हम एक्सेल में यूज करते हैं तो इक्वल टू साइन के साथ उसको हम यूज करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम इक्वल टू का साइन यूज करेंगे, फिर हम लिखेंगे pmt, bracket start किया। तो सबसे पहले आप ये देखिए नीचे लिखा हुआ आ रहा है रेट, यानी आपने जो अमाउंट लिया हुआ है लोन का वो कितने परसेंट पर ले रखा है। तो यहां पर हम इंटरेस्ट रेट वाले फील्ड को सिलेक्ट करेंगे। अभी ये इंटरेस्ट रेट ईयरली है, इसको हमें मंथली कैलकुलेट करना है। तो यहां पर डिवाइड बाय 12 लिखेंगे। तो ये डिवाइड बाय 12 ले लिया, जिससे कि हर महीने का ये इंटरेस्ट निकालेगा। कॉमा नंबर ऑफ पीरियड, तो नंबर ऑफ पीरियड में हमने कितने साल के लिए इस अमाउंट को लिया हुआ है, तो यहां से हम सेलेक्ट करेंगे। चूंकि यहां पर ये हमने ईयर में ले रखा है, इसको भी हमें मंथ में कैलकुलेट करना है कि हर महीने का ये कैलकुलेट करें। तो यहां पर हम इनटू का साइन लगा के इसको 12 से मल्टीपल करा लेंगे। उसके बाद फिर से कॉमा साइन का यूज करेंगे।
अब प्रेजेंट वैल्यू आपसे पूछ रहा है कि आपने कितने अमाउंट का लोन ले रखा है, तो यहां पर हम फील्ड सेलेक्ट करेंगे ये लोन अमाउंट वाला, और उसके बाद यहां पर हम ब्रैकेट लगा के इसको एंटर प्रेस कर देंगे। तो देखिए व्यूअर्स, ये यहां पर बता रहा है कि अगर आप 1 लाख रुपए 10% के इंटरेस्ट पर 5 साल के लिए लेते हैं तब आपकी जो मंथली इंस्टॉलमेंट बनेगी वो बनेगी 2124 रुपए 70 पैसे। अब यहां पर आप देख रहे हैं कि ये माइनस में दिखा रहा है, तो यहां आपको थोड़ा सा अपने फॉर्मूले में बदलाव करना होगा। कर्सर को वहीं पर रख के जहां पर आपने अमाउंट वाला फील्ड लिया था जो B3 के अंदर डला हुआ है, अगर उससे पहले आप यहां पर माइनस का साइन लगा लेते हैं और उसके बाद आप एंटर प्रेस करते हैं तो इस अमाउंट से वो माइनस का साइन हट जाएगा। अब आपको रियल अमाउंट यहां पर दिखाई देगा। तो इस तरह से किसी भी लिए गए लोन की हम मासिक किस्त निकालते हैं।
तो व्यूअर्स, अभी आपने देखा PMT function के बारे में, जिसमें हमने जाना कि कैसे हम EMI निकालते हैं। अब अगला फंक्शन है वो है IPMT function. आइए जानते हैं इस फंक्शन के द्वारा हम क्या कर सकते हैं।
तो व्यूअर्स, IPMT function के द्वारा हम किसी भी महीने का इंटरेस्ट निकाल सकते हैं जो हमें भरना है। जैसे अभी आपने PMT function के द्वारा इंस्टॉलमेंट निकाली थी, अब हमें यह पता करना है कि इस इंस्टॉलमेंट में से हमारा हर महीने ब्याज यानी इंटरेस्ट कितना कट रहा है, तो वो हम इस IPMT function के द्वारा देख सकते हैं। तो इसके लिए भी यहां पर हम इक्वल टू साइन प्रेस करके IPMT लिखेंगे। तो सबसे पहले हमसे ये रेट पूछ रहा है, तो वही हम यहां से इंटरेस्ट रेट यहाँ 10% को सेलेक्ट कर लेंगे। क्योंकि इसको भी हमें मंथली निकालना है तो डिवाइड बाय 12 किया, कॉमा। अब यहां पर PER यानी आपको किस महीने का ब्याज देखना है इस किस्त में से जो हमने जो PMT के द्वारा निकाली थी 2124 रुपए, इसमें से हमारा ब्याज के रूप में कितना पैसा कट रहा है, तो हमें कौन से महीने का ब्याज देखना है वो हमें यहाँ पर डालना होता है। तो यहाँ पर हमें को पहले महीने का ब्याज देखना है तो यहाँ पर हम डालेंगे 1 और फिर से कॉमा प्रेस कर देंगे। अब NPR के रूप में यहाँ पर हम लोन पीरियड को सेलेक्ट करेंगे। अब चूंकि इसको भी हमें मंथली कैलकुलेट करना है तो इंटू 12 किया, कॉमा प्रेस किया, प्रेजेंट वैल्यू में हम यहाँ लोन अमाउंट को सेलेक्ट करेंगे और ब्रैकेट लगा के इसको एंटर प्रेस कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर भी माइनस में दिखा रहा है, PMT function में लोन अमाउंट में माइनस का साइन लगाया था, यहाँ पर भी हम माइनस का साइन लगा के एंटर प्रेस करते हैं तो ये एब्सोल्यूट वैल्यू प्लस में दिखाने लगेगा। तो ये देखिए यहाँ पर ये बता रहा है कि पहले महीने आपका 833 रुपए 33 पैसे कटेगा इस 2124 रुपए की किस्त में से। व्यूअर्स, अगर हमें यह भी जानना है कि हमें इस 2124 रुपए 70 पैसे की किस्त में से कितना प्रिंसिपल भरना है यानी मूलधन हमें कितना भरना है, तो इसके लिए हमें लगाना होगा PPMT function को। तो इसको भी हम यहां पर लगा के देखते हैं। सबसे पहले इसके लिए भी हम यहां पर इक्वल टू साइन, और PPMT। तो सबसे पहले रेट पूछ रहा है, तो रेट के लिए हम यहाँ पर इंटरेस्ट रेट को सिलेक्ट करेंगे। चूंकि मंथली इसको भी लेना है तो डिवाइड बाय 12 कॉमा, तो यहाँ पर भी कौन से महीने का आपको मूलधन देखना है कि कितना आपका प्रिंसिपल कटेगा, तो यहाँ हमें पहले महीने का ही देखना है, तो यहाँ हमने 1 डाल दिया, कॉमा नंबर ऑफ पीरियड यहाँ पर डाला, तो नंबर ऑफ पीरियड के रूप में यहाँ पर लोन पीरियड इन ईयर इसको सेलेक्ट किया, इसको भी मंथली कैलकुलेट करना है तो इंटू 12 यहाँ पर भी लिया, कॉमा यहाँ पर प्रेजेंट वैल्यू में वो लोन अमाउंट लेंगे। चूंकि अगर हम यहाँ पर ऐसे ही नॉर्मल लेंगे तो ये भी माइनस में दिखाएगा, तो हम पहले से ही यहाँ पर माइनस का साइन लगा के उस फील्ड को सिलेक्ट कर लेते हैं जहां हमारा लोन अमाउंट डला हुआ है, और उसके बाद ब्रैकेट लगा के एंटर प्रेस करते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर ये बता रहा है कि 1291 रुपए 37 पैसे आपका प्रिंसिपल के रूप में पहले महीने कटेगा। अगर यहां पर हम प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट अमाउंट इन दोनों को टोटल करते हैं तो उस इंस्टॉलमेंट का अमाउंट आ जाना चाहिए जो हमें उस महीने भरनी है। देखते हैं, तो इक्वल टू का साइन लगाया, यहां पर जो हमने IPMT के द्वारा इंटरेस्ट निकाला था इसको सेलेक्ट किया, प्लस प्रिंसिपल अमाउंट को सेलेक्ट किया, एंटर प्रेस करते हैं तो ये देखिए यहां पर भी ये अमाउंट जो बता रहा है 2124 रुपए 70 पैसे, जो कि हमने यहां पर PMT function के द्वारा भी इतना ही निकाला था, जिसमें से 833 रुपए इंटरेस्ट के कट गए और प्रिंसिपल के रूप में यहां पर आपका जो कटेगा वो 1291 रुपए 37 पैसे कटेगा और टोटल अमाउंट ये बनेगा।
तो व्यूअर्स, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं ये वीडियो जरूर आपको अच्छा लगा होगा। इसी तरह के और भी वीडियो हम आपके लिए आगे लाते रहेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दूसरों के लिए, जिससे कि इसका नॉलेज दूसरों को मिले। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर लें बेल आइकन के साथ, जिससे जब भी हम नई वीडियो बनाएंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाया करेगा। और वीडियो से संबंधित कोई भी प्रश्न या सुझाव हो तो हमें कमेंट जरूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।